गाइज मैं हूँ इसे में जेपीद बजाज पर और यह बाइक यहां अब लिविल है आप चाहत अब तो यह है मेरे सामने रस 200 बीए सिक इतीन कलर में आती है ब्लैक ब्लू और रेड गाइज वेल्कम बेक टो मैं यूटी चैनल राइट पर गाइट मैं हूँ शेलेन और एक अब सब्सक्राइब करते हैं और यहां देख रहे हैं और मोनो सस्पेंशन है और फ्रेंट में मिलता है तेलिस्कोपिक और चलिए रैट शुडू करते हैं और यह इसका सब्सक्राइब का फ्यूल टैंक है और प्रोजेक्टर लैंप है सामने के साइड और एलिए इंडिकेटर से हैं तो मेरे साथ यहां के एक एंपलॉई भी है तो अब देख सकते हो पुरा कि अब शीशा नहीं है इसमें तो गाइस बाइक की हैंडलिंग काफी ज्यादा अच्छी है और स्पोर्स बाइक होने की विजए से काफी ज्यादा अच्छे से हैंडल हो रही है कि मोडरेट होरन है कि पोट पोटी लूख है और इंजन है और थर्टी लिटर के फ्यूल टैंक बाकि इसका चैन्सोल है वह एनलाउग और डिशल दोनों है आर्पीम इसका अनलाउग है और जो इसका स्पीडो मेंटर है वो जिस्टल है और इसका फ्यूल इंडिकेटर है वो भी डिशल है आप यहां देख सकते हो लो फ्यूल दिखा रहा है जादा आगे मैं नहीं जा सकता तो आगे काम चलता है जिसकी हुजासे यहां बहुत ज़्यादा और ब्रेकिंग बहुत अच्छी इस गाड़ी की एरा गड़ा टर्निंग रेडियस बढ़िया है तो हम यहां से लेते हैं मोड को की आगे बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है वह थोड़ा रेव करते हैं वाई का स्पीडो मेटर बंद है एक्छी आर्पिम चला है कि बद तो सेटिंग पोस्ट चाहिए अग्रेसिव होनी के विजए से मेरा थड़ा है दिली हतेली पर जो पाम है इस पर जोड़ा आ रहा है मुझे इसके गियर का अंदाजा नहीं लग रहा है जैसा कि मैंने बताए बाइक तीन कलर के वेरियंट में आती है ब्लैक ब्लू एंड रेड़ कि अग्राइक का जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो है 157 mm और यहां तंसोल देख सकते हो पुरी तरह वही बजाश पल्सर वाला है यहां पर पुरी तरह यह ज्यादा कुछ इसमें बताने की जरूवत नहीं है मुझे पर सामने की साइड जो इसका लुक है इसका काफी अग्रेसिव है बाकी यह मैं इसके टॉप स्क्रीड भी नहीं दिखा सकता कहां गया तो वरल बाइक चलाने में बहुत बढ़िया है तो इस बाइक का प्राइस है एक लगट अटर जा रुप है अंड़ोड एक लुक अब देख लो तो आई होगा शोटर असा वीडियो था टेस्टाइट का ज्यादा कुछ नहीं बता पाया चली मिलते हैं असे नेक्ट लॉग में सी यू बबाई राइट सेफ सेफ झाल